11th JPSC में 15 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से पूछे जाने हैं। तो आज हम लोग जितने भी महत्वपूर्ण फेस्टिवल हैं टोटल 42 मैं आपको याद करवा दूंगा। और इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि एकदम कंसंट्रेटेड होकर के स्टडी रूम में बैठना है। आप घूम रहे होंगे, कोई काम कर रहे होंगे या फिर सोने जा रहे तो इस वीडियो को देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन यहाँ से बनने की बहुत संभावना है और आराम से आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट भी कर पाएंगे। पूरा वीडियो देखिएगा, 10 मिनट में हंसते हंसते हुए आप चीज़ों को याद कर पा रहे होंगे। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन सबसे पहले आज का टारगेट भी ले लीजिए, क्योंकि लास्ट कल 10वां दिन है जिसमें हम लोग 100 मार्क्स की तैयारी कर लेंगे। आज हम लोग जो कवर करने वाले हैं, जो आप लोग नोट्स में पढ़ेंगे, जो आप लोगों ने लिया है या आपने कोई भी बुक या फिर आपने जो भी कंटेंट पढ़ा होगा, बॉटनी पूरा कंप्लीट करना है। कंप्यूटर डेवलपमेंट कैप्सूल संख्या आपको 42 या 41 में मैंने करवाया है। कंप्यूटर डेवलपमेंट पूरा देख के जाना है, क्योंकि जेपीएससी जो भी डेवलपमेंट कंप्यूटर में हुई यहाँ से पूछती है। फॉरेस्ट रिपोर्ट आपको देख करके जाना है और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का पूरा स्टैटिक पार्ट और करंट, यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मैंने आपको 30 से 35 आपको दिए हैं और सारे के सारे डिटेल और पूरा का पूरा अपडेटेड है कि कौन अध्यक्ष है, कौन प्रेसिडेंट है, कौन सी रिपोर्ट वो जारी करती है, उस रिपोर्ट में इंडिया का रैंक या फिर फर्स्ट स्थान पे कौन आती है। तो यहाँ से आप अच्छे से करके जाइएगा। एक सवाल यहाँ से, एक सवाल यहाँ से, एक सवाल यहाँ, एक सवाल यहाँ से, यहाँ से दो सवाल भी हो सकते हैं। तो आज के क्लास या टारगेट से हम लोग 5 क्वेश्चन यानी 10 मार्क्स यानी कि 90 मार्क्स की हम लोग तैयारी कर चुके हैं। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं इंपॉर्टेंट फेस्टिवल पे। तो चलिए एक एक करके हम लोग देखेंगे। सबसे पहले राजस्थान का हम लोग याद कर लेते हैं। देखिए अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव और पुष्कर मेला। अब इसको याद कैसे करेंगे? राजस्थान को सबसे पहले समझिए, राजस्थान यानी किसका स्थान है? ये राजा का स्थान है। अगर हम राजा के स्थान की बात कर रहे हैं तो भाई देखिए उसके सामने क्या होना चाहिए? पुष्कर यानी कि पुष्प होना चाहिए, फूल होना चाहिए और वहाँ पे क्या होना चाहिए? ऊँट होना चाहिए। राजा ऊँट के ऊपर बैठेगा तब अब जो भी उसके बराबरी में होंगे वो सब क्या होंगे? नीचे होंगे और राजा ऊपर होगा। तो राजा के स्थान पर हमेशा क्या मिलेगा आपको देखने के लिए? ऊँट और पुष्प यानी कि पुष्कर। तो आराम से ऑप्शन एलिमिनेट कर लेंगे। अगर आपसे पूछा जाएगा अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव तो ऊँट देखते हुए राजस्थान के पास आएंगे, पुष्कर में आप पुष्प देखते हुए राजस्थान के पास आएंगे। अब चलते हैं हम लोग हरियाणा में। हरियाणा में 3 फेस्टिवल मनाए गए हैं जो आपको याद करना है। सबसे पहले हरियाणा में आपको कैसे कोरिलेट करना, हरियाणा यानी कि हरियाली है यहाँ पर। अब आप सभी को पता है कि पूरा भारत ही नहीं बल्कि पूरा विश्व वातावरण या फिर जो क्लाइमेट में जो चेंज आ रहा है इसके कारण क्या है, परेशान है और इसके कारण कई सारे समिट इंटरनेशनल लेवल पे किए जा रहे हैं।
लेकिन भारत में क्या होता है, हम सभी को पता है कि यहाँ तक कि जो इसरो के जो चेयरमैन है उन्होंने भी ये एक्सेप्ट किया है कि जो भी विज्ञान है ये कहाँ से आई है, तो वेदों से ही प्राप्ति हुई है। तो हम लोग इसीलिए क्या करते हैं, जितना से ज़्यादा से ज़्यादा प्रकृति चीज़ों पे ज़्यादा डिपेंडेंसी होते हैं या फिर जनजाति लोग भी होते हैं। तो इतना हो गया, माइंड में बैठ गया। हरियाणा को हरियाली से। चलिए हम इंडियन क्या करते हैं, सूर्य भगवान को सबसे पहले क्या करते हैं, नहाने के बाद जल चढ़ाते हैं। तो सिंपल सी बात है, हम लोगों ने सूर्य भगवान के पास गया यानी कि सूरज कुंड शिल्प मेला। अब आपको पता है कि हमें जो ज्ञान की प्राप्ति हुई, जो वेद जिसे कहते हैं या फिर विज्ञान जो हम कहते हैं, विज्ञान पढ़ रहे होते हैं, ये हमें कहाँ से प्राप्ति हुई है, वेदों से। गीता भी एक वेद है। देखिए कोई ना तो मजाक किसी को करना है, ना किसी को दिल पे कोई चीज़ें लेनी है, हमें क्वेश्चन बनाना है बस। तो सूर्य भगवान की हमें पूजा करनी है, वहाँ पे हम बैठते हैं, नहा करके वेद लेते हैं, वेद में हम गीता लेते हैं और गीता को पढ़ने के बाद हमें विज्ञान की प्राप्ति होती है। और जब हम विज्ञान की प्राप्ति करते हैं तो हमें ऑटोमेटिक पता चलती है कि हमें पूरा का पूरा वातावरण कैसे रखनी है, हरियाली हरियाली रखनी है। तो सूरज कुंड सूर्य भगवान की पूजा करेंगे, हरियाणा में आ जाएंगे हरियाली से। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव, गीता एक वेद है, वेद पढ़ने से हमें विज्ञान की प्राप्ति होगी, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव, और इसके कारण हम क्या कर पा रहे होंगे, वातावरण को हरियाली रख पा रहे होंगे। राजस्थान, राजा जिस स्थान पे बैठेगा वहां पर ऊंट होना चाहिए, पुष्प होना चाहिए, पुष्कर। हरिया हरियाणा से हरियाली, हरियाली तब होगी जब हम सूर्य भगवान की पूजा करेंगे और उसके पास हम वेद लेके बैठेंगे और वेद से हमें विज्ञान की प्राप्ति होगी। महाराष्ट्र से तीन उत्सव आपको याद रखने। चलिए साहब आराम से याद करते हैं। महाराष्ट्र में आपको पता है महान राष्ट्र, और महान राष्ट्र कौन है, तो भारत है। इंडिया एक वो नेशन है जो महान है, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं सबसे पहले महान राष्ट्र क्यों है हम लोग, क्योंकि हमारी जो जनता है, जनता से अजंता, ठीक है, और मैक्सिमम जो जनता है वो कैसी है, युवा है। और ये आपको मैंने पॉवर्टी में बहुत अच्छे से कंटेंट में दिया हूँ, गरीबी जो आपको पढ़नी है। तो यहाँ से दो याद हो जाएगा, अजंता से जनता, जनता कैसी है, युवा है, राष्ट्रीय युवा महोत्सव। और ये इसीलिए हमारा महान राष्ट्र भारत जो है हमारा एक महान राष्ट्र है। और काला घोड़ा महोत्सव कैसे याद रखेंगे, अब देखिए काला घोड़ा कला महोत्सव, काला घोड़ा, काला घोड़ा कहने का मतलब पहले ये समझिए, महाराष्ट्र से आप ये समझिए दक्कन के पठार पे स्थित है, काली मिट्टी पाई जाती है क्योंकि वहां पे ज्वालामुखी का मुखी का उदय हुआ था, तो काली मिट्टी के कारण यहाँ पे काला घोड़ा पाया जाता है। तो क्लियर हो गया, काला घोड़ा, काली मिट्टी, महाराष्ट्र, ठीक है। अजंता से जनता, जनता महान राष्ट्र हमारा बना हुआ है क्योंकि हमारी जनता युवा है। चलिए अब न्यू दिल्ली के पास आता है। आप सभी को पता है न्यू दिल्ली में काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ती है, ठंडी के दिनों में हिम है, ठीक है। गंगा के पास ही स्थित है, आपको पता है इलाहाबाद यमुना वहीं से निकलती है, तो गंगा उत्सव भी हो गया। अब जितने भी व्यापार या फिर बड़े-बड़े जो कंपनियां हैं, न्यू दिल्ली में भी कई सारी कंपनियां हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार महोत्सव, और हम लोग न्यू दिल्ली तैयारी करने के लिए भी एक समय जाते थे, यानी कि पुस्तकालय वहाँ पर बहुत सारा है, अवेलेबल है।
तो हिम से काफ़ी ठंडा न्यू दिल्ली, गंगा के पास न्यू दिल्ली, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, बहुत सारी कंपनियां हैं न्यू दिल्ली में, और पुस्तकालय भी न्यू दिल्ली में स्थित है क्योंकि हम लोग तैयारी करने जाते थे। अरुणाचल प्रदेश, पहले देखिए अरुणाचल प्रदेश, ये आपको होमवर्क दे रहा हूँ, देखते हैं कि आप लोग कितना शानदार ट्रिक बनाते हैं अरुणाचल प्रदेश के ऊपर, ठीक है। पक्के पागा हॉर्नबिल महोत्सव, सचिन ग्रेजिंग महोत्सव, सियांग उनिंग महोत्सव, तोर गया उत्सव। मैं कमेंट सेक्शन देखना चाहता हूं कि अरुणाचल प्रदेश के ऊपर कौन एक शानदार ट्रिक बनाता है। और देखिए एक चीज़ कंफ्यूजन नहीं होगा, यहाँ पे हॉर्नबिल है और नागालैंड में भी हॉर्नबिल उत्सव मनाया जाता है, लेकिन पक्के पागा हॉर्नबिल पूछेगा तब आप अरुणाचल प्रदेश टिक करेंगे। लेकिन अब मैं इसका एक शानदार आपको बस हिंट दे रहा हूँ। अरुणाचल यानी कि एक अरुण है जिसका नाम है लड़का, और आंचल यानी कि आंचल, जो लड़कियां साड़ी पहनती है उसकी आंचल है, ठीक है ना। तो इससे आप इसको को रिलेट करके चारों को बनाइएगा। एक और हिंट्स दे देता हूँ, तू गया, तो मैं बोल रहा हूँ कि अरुण आंचल में घुस गया है भाई, इसलिए वो गया, तू गया भाई अरुण। चलिए तीन आप कमेंट करके बतलाइए कैसे याद करते हैं। उड़ीसा पे अब हम लोग आते हैं। उड़ीसा की अगर बात किया जाए, सबसे पहले कैसे लिखेंगे उड़ीसा को, उड़ीसा यानी कि उड़ रहा है ये उड़ीसा, ठीक है ना। उड़ीसा क्यों उड़ रहा है उड़ीसा में, इसलिए क्योंकि उड़ीसा में जो राजा हुआ करते हैं सबसे पहले बिहान में, आप हम लोग क्या बोलते हैं, बिहान हो गया, सुबह हो गया, मॉर्निंग हो गया, वो क्या बोलते हैं बिहान। तो जो उड़ीसा में जो राजा है ना, इसलिए उड़ते हैं ना क्योंकि वो बिहान होते ही यानी सुबह होते ही नहा धोआ कर नुआ खाई, नहा धोआ करके खाते हैं और फिर यात्रा में निकलते हैं, इसलिए वो काफ़ी स्वस्थ होते हैं और उड़ते रहते हैं। और आपसे पूछा जाएगा पहला जनजातीय खेल महोत्सव तो उड़ीसा में। सात मिनट है और हमारे पास तीन से चार मिनट का समय और बचता है। नागालैंड, नागालैंड में आ रहा है एक लैंड यानी कि जमीन। जमीन खरीदने के लिए हमें क्या चाहिए, पैसा। और जब हम पैसा पे करते हैं तो हमें मिलता है एक बिल, और बिल जब मिल गया, हमने जमीन जब खरीद ली तो हमने खाया ऑरेंज खुशहाली में। तो नागालैंड से याद हो गया हॉर्नबिल महोत्सव, ऑरेंज फेस्टिवल। तमिलनाडु, तमिल से आप इसको ऐसे लिखेंगे तमिल, यानी कि तुम मिल गए भाई, तो रुक जाओ ना, रुक जाओ ना, पे रुक्कू, पे रुक्कू, ठीक है ना, पे रुक्कू से तुम मिल गए, तुम मिल गए, रुक्कू यानी कि रुक जाओ, तुम मिल गए। तमिलनाडु क्लियर। गुजरात, वो रात गुजर गई क्योंकि वो बहुत ही दिव्य रात थी, दिव्य कला मेला, ठीक है ना, दिव्य कला मेला, वो रात दिव्य थी इसलिए वो रात गुजर गई। जम्मू एंड कश्मीर में आपको चार याद करना है मैक्सिमम, ये आप आराम से, इसके लिए ट्रिक की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देखिए जम्मू एंड कश्मीर आप सभी को पता होना चाहिए, क्या माता रानी हम लोग जाते हैं वहाँ पे तो माता खीर वहाँ पे, माता की वहाँ पे खीर जो हम लोग बहुत ही प्रसाद जो चढ़ती है माता रानी की। लेवेंडर महोत्सव ये आप सभी को पता है जम्मू एंड कश्मीर में ही मनाया जाता है, ये बहुत फेमस है। नेक्स्ट बंगस वैली, बहुत सारी घाटियाँ कहाँ मिलेगी, जम्मू एंड कश्मीर में मिलेगी, तो बंगस वैली जैसे ही मिलेगी तो आप जम्मू एंड कश्मीर टिक कर लेंगे। एक केवल याद कर लीजिए वितस्ता, ठीक है ना, बहुत ही वितस्ता है जम्मू एंड कश्मीर में, मतलब कि बहुत सारी पहाड़ है, बहुत सारी संकरी रास्ताएँ हैं, इसलिए वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा वितस्ता है, ठीक है। तो आराम से इसको आप कर लेंगे, इसके लिए कोई ट्रिक की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आइए लद्दाख। लद्दाख मैं आपको पता होना चाहिए अभी सर्वेक्षण कराया गया हिम तेंदुआ का, मैंने करंट का नोट्स भी दिया जिसमें सबसे अव्वल संख्या में लद्दाख में पाएगा, तो हिम का, हिम तेंदुआ सबसे ज़्यादा, इसलिए हेमिस महोत्सव भी होता है। और मोनलम चेनमो, ठीक है ना, मोनलम चेनमो, मौन लद्दाख चल गए हैं तो आप एकदम मौन हो जाइए भाई, उतने ऊपर में उतने ठंड में क्या करेंगे, सब कोई मौन ही करके रहेंगे ना, तो मौन चेनलम फेस्टिवल, ठीक है, मौन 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 चेनमो फेस्टिवल। वेस्ट बंगाल गंगा सागर मेला मतुआ, ठीक है ना भाई, गंगा माता की हम लोग पूजा करते हैं, गंगा सागर मेला, ये सब की ट्रिक की है, ये तो आपको मिलेगा तो आप होप शॉप टिक करके भी आएंगे। गंगा सागर मेला वेस्ट बंगाल का बहुत बड़ा त्यौहार है आपका। मतुआ धर्म महामेला, और यही याद करके रखिए गंगा माता है वहाँ पे, इस तरह से, ठीक है। असम यानी कि असीम है, असीम है गज, गज गज मतलब हाथी, ठीक है ना, तो असीम ये हाथी है जिसके जिसके क्या चंदूबी, जिससे हम दब गए हैं, ठीक है ना, अगर हाथी आपके ऊपर चढ़ जाए तो क्या हो जाएंगे, दब जाएंगे, चंदूबी है, तो असीम हाथी है, ठीक है ना, असीम से असम, असम में गज जो है बहुत ही बड़ा हाथी है जिसके नीचे हम दब गए, तो असीम है इसलिए वो हाथी, ठीक है, चंदुब्बी, ठीक है, चंदुब्बी, दुब दब गए, दब जाइएगा आप हाथी से दब जाइएगा, इसलिए वो असीम है हाथी, क्योंकि वो असीम है हाथी इसलिए आप दब गए। गोवा, गोवा जाएंगे तो आप क्या कहेंगे, चिल्लाएंगे चिखल कालो महोत्सव, ठीक है ना, चिखल खालो महोत्सव। सिक्किम में सिक्का आपके पास मिल जा रहा है तो खर्चा करेंगे, इसलिए आप पूरा धूम मचाए हुए, घूमचू है, घूमचू है, भूमचू है, ठीक है ना। बिहार में थावे महोत्सव, पितृपक्ष मेला। चलिए मिजोरम में रम आप पी लेने के बाद क्या करते हैं भाई, ठीक है ना, तो एंथ्यूरियम, तो आप जैसे ही रम पी लिए तो भाई सबको आपको थुर दिया, ठीक है ना, एंथूरियम में थुर दिया। कर्नाटक है, नाटक मत करो कंबल के अंदर, ठीक है ना भाई। तेलंगाना में तेल मिल गया है तो गाना गाते हुए बना लो खाना, बोनालू खाना, बोनालू त्यौहार, ठीक है। जकार्ता में आसियान भारत बाजरा महोत्सव हुआ। तो होप शो आपको याद हो गया होगा। 10 मिनट 11 मिनट अभी हुए वीडियो के, डेढ़ दो मिनट मैंने इंट्रोडक्शन और वो टारगेट वीडियो था, तो 9 मिनट अभी हुए, तो मैं अब रिवाइज करवाता हूँ। राजस्थान राजा का वो स्थान है जहां पर क्या मिलेगा, ऊंट मिलेगा और पुष्प मिलेगा। हरियाणा हरियाली कैसे आएंगे, सूर्य भगवान के पास वेद, कौन सी वेद, गीता, हमें विज्ञान की प्राप्ति होगी, हरियाली आएगी। महान राष्ट्र भारत है क्योंकि यहाँ की जनता अजंता युवा है, युवा और काली मिट्टी काला घोड़ा। चलिए आगे बढ़ते हैं। न्यू दिल्ली में मैंने बोला काफ़ी ठंड है, हिम है, गंगा यहाँ पे सामने है, यमुना है, और फिर मैंने यहाँ बोला बहुत सारी कंपनियाँ हैं इसलिए व्यापार होती है और पुस्तकालय एक समय यहाँ पे लोग तैयारी करने आते थे। अरुण का मैंने हिंट्स दिया है, अरुणाचल में घिस घुसा हुआ रहता है इसलिए वो तूर गया, तू गया, तोड़ गया। बाकी आप कमेंट करेंगे आगे। उड़ीसा उड़ रहा है यहाँ का राजा इसीलिए क्योंकि ये बिहान होते ही नहा खो के, नहा करके खा करके बाली यात्रा में निकलते हैं। और पहला जनजातीय खेल महोत्सव उड़ीसा में ही हुआ है, ये भी इंपॉर्टेंट है।
नागालैंड में लैंड हम खरीद लेते हैं तब बिल मिलता है और लैंड खरीद लेने की खुशी में हम लोग ऑरेंज खाते हैं। तमिल में तुम मिल गए इसलिए रुक जाओ भाई, पेरक्कू रुक्कू रुक्कू गुज गुजर गई वो रात, वो कैसी रात, दिव्य रात। जम्मू एंड कश्मीर में मैंने कहा लेवेंडर एक याद रहेगा, बहुत सारी घाटी है, वैली है, वितस्ता रास्ता होती है और माता रानी है वहाँ पे। लद्दाख पहुँच गया तो मौन हो जाइए, मौन हो जाइए, बाकी हिम वहाँ हेमिस है क्योंकि वहाँ पे हिम तेंदुआ पाया जाता है। वेस्ट बंगाल गंगा सागर मेला माता है वहाँ पे, गंगा माँ है। असम असीम है, वहाँ पर पाया जाता है क्या, गज, जिससे आप क्या हो जाएंगे, दब जाएंगे, चंदुब्बी हो जाएंगे। गोवा जा रहे हैं, चीख रहे हैं, चिखल चिखल। सिक्किम में सिक्का मिल गया इसलिए घूमचू कर रहे हैं, पूरा भूमचू कर रहे हैं, भूम घूम घूम रहे हैं, मतलब धूम मचा रहे हैं आप लोग, ठीक है ना। बिहार में पितृपक्ष थावे महोत्सव हो गया। मिजोरम रम पी लेने के बाद आपको थुर दिया गया है, थुरियम हो गया। कर्नाटक यानी कि नाटक ना करे कंबल के अंदर। तेलंगाना तेल लेके गाना गाते हुए, ठीक है ना, तेल लिए हुए हो और खाना बना लो भाई, गाना गाते हुए बना लूँ। और जकार्ता में हुआ है आसियान भारत बाजरा महोत्सव। होप शो आपको सारी की सारी फेस्टिवल याद हो गई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।